चार पॉइंट पांच बिलियन साल पहले अर्थ बनने से लेकर आज तक इनसान की उपज होने के लिए काफी सारी मुश्किलें आई हैं। एस्ट्रॉइड, भयानक ज्वाला मुखी विस्फोट और पृत्वी की सतह पर पूर्ण ज्वाला मुखी से टक कर भी इस पर जीवन के आर्किटेक्चर होने के सवाल खड़े हुए, जो सिर्फ अपने अतीत को ही नहीं बलकि भविश्य की भी देख सकता है। हम प्लेन में बैठ कर देखें तो कूपा विंडोज से अर्थ को तो ये देख कर जबान से छूकर बताना बहुत मुश्किल है कि धर्ती एक समान शरीर है, जिसमें प्रकृती के कई भागों का जोड़ है। प्रित्वी का इतिहास, जीवन का इतिहास एक अंतिम कथा है, जिसमें कई मोड और सुझाव है। इस कथा में नए किरदार आते जाते हैं और पुराने किरदार समाप्त हो जाते हैं। पहाडों और नदियों से भरे हमारे ग्रह के जलवायू ने होमो सेपियन्स जैसे पहले जाती को उभारने का काम किया। और ये जरूरी तेज है कि हम इसको कितनी आसानी से नुकसान पहुँचा सकते हैं। इनसान ज्यादातर बड़ी चीजों की तरफ ही देखता है। मगर हकीकत ये है कि एस्टरॉइड टकराने का खत्रा बहुत कम है जब हमारे पास इस समय केवल और केवल जलवायू और प्रकृती के बदलने का खत्रा है। हमारी जिम्मेदारी है कि हम अपने पास के ग्यान को अच्छी तरह से इस्तमाल करें और अपने भविश्य के बारे में अच्छे फैसले का फैसला लें। हमने इस ग्रह को देखा और इसका पोशन करना हमारी जिम्मेदारी है क्योंकि हम सभी को नुमाया सादगी के साथ यहां रहना है